पूरी कहानी बात दोस्तों एक साल पहले की है जब सर अगरवाल साम मेरे पास आये थे और इस दुविधा में थे कि सर में क्या को रहो मेरे बच्छा अभी 12 बस एक्रावाला है और फिर 12 एक्जामेंशन के साथ में क्या CA foundation के एक्जामेंशन की तैयारी अभी से करवाओ या फिर पहले ये 12 की examination दे दे उसके बाद इसकी CA foundation के तैयारी हम शूरू करते हैं तो अनुवाल सब आप छोड़ा सब बताईए उस दिन क्या हुआ था नवश्क्राफु मैं इस पस प्रेड़ेक्टर से मिला रेतेश सांने मुझे प्रेड़ेक्टर से मिलाया और मुझे बता था कि पहले 12 हो जाए उसके बाद फिर CE की तयादी करना चाहिए लेकिन के गाइडेंस और उपामेडम की गाइडेंस से हमने लविश को यहां पर इंटर्डूस किया और फाइनली लविश ने अभी 12 की एक्जाम दी है और अच्छा स्कोर किया है यह सब प्रेड़ेक्टर और उपामेडम का ही ब्लेसिंस है अच्छा मतलब इतना अच्छा की 93 पस आपके मन में थोड़ा संशा है इनिशेली मुझे रखता था कि पहले 12 हो जाए फिर आम फाउंडेशन की तरफ जाएंगे बट जब जैसे प्रेड़ेक्टर ने बताया कि सर यह बच्चा मुझे सोग दो और हम इसको सिये बना के ही यहां से निकालेंगे तो मुझे लगा कि सर की बात में बहुत कांफिडेंस है और मैंने जैसा सर ने कहां वैसा किया और सर के सुप्रोधी कर दिया बच्चे को और आज मैं बहुत खुश हूँ कि लवीश सर के साथ है और काफी ठीक कर रहा है तो रितेश्शर आपको याद होगा मैं तो बाद में आता हूं करना है तो जनरली इस्टुएंट्स बहुत कन्फ्यूज रहते हैं कि साथ में चलेगा इन्होंने जिसापसे फांडिशन उसके साथ 12th मैनेज किया वो इनक्रेडिबल है इनक्रेडिबल है इनके फादर मेरे पास लवीश की प्रोग्रेस रेपोर्ट पूछने आते थे तो ह हमें बोलना पड़ता था इनको कि सर मतलब लवीश इतना फ़पलर हो गया था फैकल्टी में कि किसी भी फैकल्टी से पूछे हम उसको हमें पढ़ने का मना करना पड़ता है अरे बस हम सोचाओ नहीं अब सोचाओ किताबों को भी आराम की जरूरत होती है प्रुबा मैं जैसा रिटेश भाही बुड़ रहे थे कि अचली इतनी बार मेरे से टेंटिबल बनभाया था और बार बार मुझे बोलना पड़ता था लवीश नहीं इतना नहीं पढ़ना है यह था तो अब अब आप लिए भी आपने फिनॉमनल था चाहिए वेल्ट का रिजल बोलो चाह कर दो को का का मैरे सहीं था बार मेरे से चयों हमें नहीं आप लिएष स्कषिंन महां आप ब्लウीट कि तो हमें था प्रश्ए केंट जासी करें था इतना क्रा सर wondering how to do this अगर उनको गाइटेंस अच्छा मिलते हैं, तो आज बहुत आगे निकल सकते हैं इस शिद्दत से किसी लक्ष के प्रीचे पढ़कर दिवानगी से उसका पीछा करना क्या होता है इतनी सी बात से समयन में आ जाएगा आप मुझे बता रहे थे सर, अभी भी जब एग्जामिनेशन के पहले उसका कोर्स दो तीन तीन बार हो चुका है, मैं दावे से बूल रहा हूँ तो अभी भी आपने बता है कि सुभे लविश कितने बजे घर से निकलता है और कभ रात को अब उसकी क्लासे इतनी है, टाइमिंग अवर्स इतना है और यह सब क्रेडिट लविश ने अपनी महनत करी तेकिन सर और माडम ने भी बहुत सपोर्ट किया तो भी लविश आज यहां पे है, तो गाइडेंस इस मोर और इंपोर्टेंट, पढ़ा ही तो अपनी जगा है बट गाइडेंस भी बहु जलूरी है कि अवरी शुर कि अभी जुन का इसका एग्जाम होगा है तो जुलाई में वापस हैं इसी प्रिकार से बैठेंगे वापस बैठेंगे सब्सक्राव एक वीडियो दोस्तों अल्रेडी में पहले बना चुका हूं लविश प्राव जाकर देखिएगा जरूर् जा मैंने बताया था कि वो कैसा पैशनेट होके बढ़ाई करता है तो जो पेरेंट्स वीडियो देख रहे हैं हम आपको यह बताना चाहते हैं आपके बच्चे हीरे हैं हमें उन्हें तराशने का मौका दीजिए और सही समय दीजिए ताकि हम उन पर काम कर सकें सीए डिफिकल्टी यह बिल्कुल नहीं है यह कहना कि इजी है या डिफिकल्टी वो इस पर डिपेंड करता है कि बच्चे ने अपना गोल कप तय करा 11th स्टेंडर्ड की सार हमारे बच्चे है जो भी 11 पढ़ रहे हैं और वो हमारे पास आरे हैं तो हम जब दो महीने में स्टेंडर्ड की सब्सक्राइब कर दो में लिखित में दे सकता हूं कि उनकी अल इंडिया रैक इतना स्कोर है इतनी बार उनका कोर्स होगा उससे पी परफिक्शन उनके इंदर आई जाता है लवीश हमारी बख-बख बहुत हो गई है आप ओडियन्स आपको सुनना चाहती है बिल्कुल अब मेरा टाइम शुरू होता है तो और आप बताईया ओडियन्स को कि कैसे पढ़ा क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा पेखं़ लिसन क्या है यह आप सरूरू कर सकता है यह प्लीज आप के साथ में इस पॉसिबल की बच्चा सीए पॉंडिशन कर सकता है है यह आपकरी में एक पास्ट्राइक कोर्स होता है तो अपना जो कोर्स है वो सिए फांडेशन का कमचे कम तीन बार रिवाइज होता है तीन बार की ज़रूरत पढ़ती है क्या तीन बार की जरूरत पढ़ती है क्या तीन बार की जरूरत पढ़ती है क्या अपने को स्कोर करना हो तो उसके लिए आपने को कमसे हम दो या तीन रिविजन कंपन चाहिए है लोग के आंसर राइटिंग प्रेक्टिस डेली कमसे हम चार या पास आपको डेली लिखो गए दो से तीन कोपी आप भरो गया सौरॉपसर से चेक कर आओगे कोपी तो आपका रिजल्ट बहुत अच्छा कढर लाओ में बथ अच्छा कैगा मैं अपनी आपने जासगा था कैन्रना करना है वसक्ति दो से तीन बार तूश यह तैनर कर लिया तो आपक तो पढ़ा भी होगा, मॉडूल भी पढ़ा होगा? Yes sir, मैंने पूरे मॉडूल देटिंग करी, पूरी कोशान से करें, स्कैनर भी दो-दो तीन दिन पर करें वाल, अच्छे तो अब जो रिजल्ट आएगा वो और अकाउंट्स का कैसे पढ़ाई करना है? Sir, अकाउंट्स में मनोच सर से बेस्ट फेकल्टी कोल भी नहीं है मनोच सर जो पढ़ाते था वो क्लास में रिवाइज होता था एक कोश्चन को साथ तरीके से गुमा फिरा के एक कोश्चन मनाते था एक कोश्चन में एक कोश्चन उपाता था साथ कोश्चन बंजाते से था वो सारे कंसेट इले एक बार में एक कोश्चन वाइज तो Sir, लबज एक कोश्चन में आप से कुछना चाहता हूं जो आपने ट्वेंट के साथ फॉंडजिन किया तो foundation का आपको क्या advantage मेला 12th की preparation में? सर जैसे मैंने foundation की preparation करी तो जैसा बोलते है 12th के बाद foundation करना माला foundation थोड़ा से के advance level होता है 12th के बाद एक advance level होता है तो जैसे मैंने advance level पढ़ लिया था तो जिससे मेरा 12th में जो score है वो बहुत जादो boost up हो गया तो जैसे accounts में वो 95 हा है आउट अफ अंडेड एकनोमिक्स में 96 हा है आउट अफ अंडेड तो 12th की पढ़ाई easy लगने लगी होगी तो 12th की पढ़ाई मेने advance level पढ़ जाता हुआ तो basic level बोत गाद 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 तेरी आपसे गुजारिश है आपका बच्चा हीरा है और हमारी punch line है unfolding potential जो बच्चे में potential है उसको हम unfold कर देंगे पर हमें सही समय पर बस वो बच्चा मिल जाए ताकि हम अपना पैस दे सकें बहुत बहुत दन्यवाद Thank you Thank you